आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न यह है, हाइड्रोजन परमाणु में किसी इलेक्ट्रॉन को मूल ऊर्जा स्तर से प्रथम उत्तेजित अवस्था में पहुंचने के लिए आवश्यक उत्तेजन ऊर्जा एवं उत्तेजन विभव ज्ञात कीजिए। तो हाइड्रोजन परमाणु में किसी इलेक्ट्रॉन के लिए मूल ऊर्जा स्तर से उसे प्रथम उत्तेजित अवस्था में पहुंचने के लिए जो आवश्यक उत्तेजन विभव चाहिए उसकी हमें गणना करनी है। तो यहाँ से अगर हम मान लें कि हमारे पास n इक्वल टू एक मतलब कि मूल ऊर्जा स्तर है। N इक्वल टू एक क्या होता है? मूल ऊर्जा स्तर, मूल ऊर्जा स्तर, ठीक है। और n इक्वल टू दो पे हमें प्राप्त होता है, जो कक्षा संख्या दो होती है वहां पर हमें प्राप्त होता है प्रथम उत्तेजित अवस्था, ठीक। तो क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन मूल ऊर्जा स्तर से प्रथम उत्तेजित अवस्था में पहुंच रहा है, मतलब यहां से यहां पहुंच रहा है, ठीक है। तो यहां से क्या होगा, अगर हम एनवी कक्षा के लिए ऊर्जा का सूत्र लिखें हाइड्रोजन परमाणु में तो होता है माइनस का तेरह दशमलव छह बटे एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ये एनवी कक्षा के लिए। अगर हम पहली कक्षा के लिए निकालेंगे मतलब मूल के लिए, ये क्या हो गई, मूल स्तर की बात करें अगर, तो n इक्वल टू वन हो जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा माइनस का तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट, क्योंकि n इक्वल टू क्या हो जाएगा वन, यहाँ से लिख देते हैं n इक्वल टू वन पे। इसी प्रकार n इक्वल टू टू पे क्या प्राप्त होगा, तो ये हो जाएगा E two equal to minus का तेरह दशमलव छह बटे चार हो जाएगा, दो का स्क्वायर, तो ई टू इक्वल टू कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा माइनस का तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो इस उत्तेजित ऊर्जा स्तर के लिए आवश्यक ऊर्जा अगर हम निकालें, आवश्यक ऊर्जा उत्तेजित अवस्था के लिए, तो डेल्टा ई से लिखेंगे E two minus E one, ठीक। ई टू कितना है, माइनस का तीन दशमलव चार, ई वन कितना है माइनस, और यह है हमारे पास माइनस का तेरह दशमलव छह, तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है तो ये आ जाता है दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जो कि यही हमारा क्या होगा, उत्तेजित विभव, उत्तेजन विभव। तो प्रश्न का आंसर हो जाएगा दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।